दोस्तों, आपने कहावत सुनी होगी, सौ सुनार की एक लोहार की। जंग के बीच यही अपडेट जो है वो सामने आ रही है, जहां आत्मरक्षा में अमेरिका ब्रिटेन ने यमन के ऊपर 300 बम बरसाने का काम जो है वो किया है, तो वहीं यमन ने भी पलटवार करते हुए सिर्फ एक ही मिसाइल से ब्रिटेन का काम तमाम कर दिया है, जहां ब्रिटेन के जहाज को लाल सागर में डुबा दिया है, जिसकी तस्वीर लोगों के सामने है। जहां 300 बमों पर एक मिसाइल जो है यमन की भारी पड़ रही है, जो चीजें लगातार सामने आ रही हैं। पर अमेरिका ब्रिटेन ये कहता हुआ दिखाई दे रहा है कि हमने आत्मरक्षा में जो है यमन के ऊपर एयर स्ट्राइक की है और यमन के अंदर तकरीबन 30 से ज्यादा लोगों को शहीद करने का काम किया है, कईयों को घायल करने का काम किया गया है, जिसमें आम सिविलियंस को निशाना बनाया गया। ये आत्मरक्षा है। और वहीं जब आत्मरक्षा वालों के खिलाफ पलटवार यमन द्वारा किया जा रहा है तो सिर्फ और सिर्फ जहाज को निशाना बनाया गया, जहां यमन के हमले में एक भी इंसान की कोई जान नहीं गई। और क्या चीजें लगातार यमन और अमेरिका ब्रिटेन के बीच चल रही है, किस तरीके से शदीद झड़पें देखने को मिल रही है, इसे देखना समझना जरूरी है। जहां यमन ने पूरी तरीके से यूके के जहाज को डैमेज कर दिया है, जिसकी जानकारी जो है खुद सिक्योरिटी फर्म द्वारा दी गई और यह बताया गया कि हुदैदा में ड्रोन अटैक जो है वो यूके के जहाज के ऊपर हुआ, जहां यूनाइटेड किंगडम ट्रेड ऑपरेशंस जो ट्रेड कंपनीज हैं उसने यह खुलासा किया और बताया कि उनको जानकारी मिली जो एम्ब्रे यूके की लाल सागर में तैनात है कि अगर किसी जहाज के ऊपर हमला हुआ तो एम्ब्रे जो सिक्योरिटी फर्म है वो उसे बचाने का काम करेगी। उसने ये जानकारी दी कि हमें ये जानकारी मिली तकरीबन ढाई तीन बजे के आसपास रात में कि अल हुदैदा में ड्रोन अटैक जो है वो यूके के जहाज के ऊपर हुआ है। और ऐसे समय पर यह हमला किया गया जब ढाई तीन बजे के आसपास रात में ही ताबड़तोड़ बमबारी जो है वो यमन के ऊपर अमेरिका ब्रिटेन द्वारा की जा रही थी।
जहां सौ सुनार की एक लोहार की कहावत जो है उसे पूरी तरीके से सही साबित कर दिया यमन ने। और अल हुदैदा यमन में ये लगातार जो है बमबारी भी चल रही है, तो वही सीधे सीधे जहाज को उड़ाने का भी काम किया गया। और इसकी जानकारी भी दी गई कि उसके पोर्ट के ऊपर जो है जहाज लगा हुआ था पोलैंड का, झंडा जो है पोलैंड का था, वो इजराइल की तरफ बढ़ रहा था और उसी दौरान ये बड़ा हमला जो है यमन द्वारा किया गया, जो कि ये तस्वीर लगभग सामने है कि आप चाहे कितनी बमबारी करें, हम अपने हमले रोकने वाले नहीं हैं और तब तक नहीं रोकने वाले जब तक इजराइल गाजा के अंदर नरसंहार नहीं रोक देता। और इसी के चलते यमन के अंदर बीते रात को तीन बड़े हमले जो हैं यूएस और अमेरिका द्वारा किए गए, अमेरिका और ब्रिटेन द्वारा किए गए, जहां लगातार एयर स्ट्राइक जो है वो east of Saada city, north of Yemen में लगातार चल रही है। जहां ये बताया गया खुद यूएस सेंट्रल कमांड द्वारा कि हमने तकरीबन अमेरिकी समय अनुसार पांच तारीख साढ़े तीन बजे, और यही अगर यमन के समय अनुसार बात की जाए तो तकरीबन डेढ़ दो बजे के आसपास ये हमले छह तारीख में किए गए हैं। जहां उसने बताया कि यूएस सेंट्रल कमांड ने ये जानकारी दी कि हमने एक साथ जो है सेल्फ डिफेंस के लिए अमेरिका ब्रिटेन ने यमन के ऊपर हमले किए हैं, जो कि आत्मरक्षा के लिए उठाया गया कदम यह बताया जा रहा है। वहीं अग्रेशननेस जो है वो लगातार इन दोनों की तरफ से देखने को मिल रही है। और यूएस नेवी ने साफ तौर पर कहा है कि हम हर हमले की प्रतिक्रिया जो है वो लगातार देंगे। हम यमन के ठिकानों को जब तक तबाह नहीं कर देते तब तक चैन से बैठने वाले नहीं हैं। और कहां कहां यमन के अंदर जो हैं हमले किए गए हैं ये भी आपके सामने है। जहां सबसे पहले आपको बताया जाए कि अल खुताइब जो एरिया है हुदैदा में, उस जगह पर यूएस ब्रिटिश ने अग्रेशननेस दिखाई और बमबारी की, मिसाइलें दागे गए हैं। जहां ये बताया कि अल खुताइब एरिया के अंदर हुदैदा सिटी, हुदैदा के पास में ये बमबारी की गई। और दूसरा बड़ा हमला बताया गया जहां सिर्फ और सिर्फ अमेरिका द्वारा हमले किए गए, वो है हुदैदा का वेस्टर्न यमन, उस जगह पर ये बड़े हमले एयर स्ट्राइक किए गए सिर्फ अमेरिका द्वारा। और अगर तीसरी जगह की बात की जाए तो वहां ब्रिटेन ने बमबारी की और ये बताया कि अल मीना जो स्ट्रीट है, जो सड़क है, उस जगह पर सिटी ऑफ हुदैदा के अंदर अलमिना रोड पर ये बड़े हमले ब्रिटेन द्वारा किए गए। तो वहीं ये भी जानकारी दी गई है कि लगातार ये अग्रेशननेस बढ़ रही है। वहीं हुसैन अल अजी ने, जो कि डिप्टी फॉरेन मिनिस्टर है, उन्होंने इस हमले के लिए अमेरिका ब्रिटेन को चेताया है और कहा है कि ये अग्रेशननेस जो है वो बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं की जाएगी हमारे देश में। और यमन की तरफ से जो हमले हो रहे हैं उन्हें समझना चाहिए कि ये चीजें जो हैं देश को खतरे में डाल सकती हैं। और उन्होंने ये भी जानकारी दी कि 300 अल अजी ने यह बताया कि अब तक जितने बार हमले यमन के ऊपर हुए हैं उसमें 300 बम जो हैं वो दागे गए हैं यमन के ऊपर। और जब 300 बम दागे गए हैं तो पलटवार यमन की तरफ से भी जारी है कि हम किसी भी हमले पर चुप बैठने वाले नहीं हैं। इसी तरीके से हर चीज का जवाब जो है आपको दिया जाएगा। और जब लगातार हर तरफ से अमेरिका के ऊपर हमले हो रहे हैं तो अमेरिका का साथ कौन दे रहा है, ब्रिटेन का साथ कौन दे रहा है? जहां सऊदी प्रिंस की चुप्पी हर बार खल रही है, तो वहीं अमेरिका के इस बयान ने साफ तौर पर यह बता दिया है कि किस तरीके से सऊदी अरब सामने से ना आकर के अमेरिका का पूरी तरीके से साथ दे रहा है सीरिया, इराक और यमन पर हमले करने के लिए। जहां व्यापार को मजबूत किया जा रहा है अमेरिका से, क्योंकि साफ तौर पर अमेरिका द्वारा कहा गया है कि हम आपके व्यापार में चार चांद लगा देंगे। बस हबीबियों, आपको एक काम करना है कि जहां जहां हम चाहते हैं हमला करना, आपको एयर स्पेस देना है ताकि हम उनके ऊपर निशाना साध सकें। तो हबीबी भी नाचते हुए जो हैं साफ तौर पर हर चीज पर एग्रीमेंट कर देते हैं और ये देते हैं कि आपको जहां हमला करना है करिए, हमें कोई परवाह नहीं है, बस हमारा व्यापार जो है वो फलता फूलता रहना चाहिए। जहां हरी झंडी जो है सऊदी की तरफ से दे दी गई, व्यापार मजबूत होता रहे, हमारा बिजनेस चलता रहे, चाहे किसी का नरसंहार हो, चाहे कोई मरे, हमें कोई लेना देना नहीं है। चाहे आप यमन पर हमला कीजिए, चाहे इराक सीरिया पर कीजिए, हम पूरी तरीके से आपके साथ कंधे से कंधा मिला करके खड़े हुए हैं। जो तस्वीर सऊदी अरब की सामने आई और अमेरिका के इस बयान ने पूरी तरीके से एक्सपोज सऊदी अरब को कर दिया है। हर एक खबर को आप लोगों के साथ साझा करता रहूंगा। दीजिए इजाजत, शुक्रिया।